अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में हमने बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करनी है programming, और programming को पढ़ते हुए उसके syntax को देखेंगे और programming क्यों ज़रूरी है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे आगे। तो programming की जो हमारे पास पहला लेसन है काफ़ी इजी वे में इसको लेकर चलेंगे ताकि सबको समझ में आ सके, ठीक है। जो programming की जो बेसिक डेफिनेशन होती है वो डेफिनेशन ये होती है कि हम किसी भी लैंग्वेज के अंदर जो कि कंप्यूटर अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज हो, ठीक है ना, वो लैंग्वेज जो कि कंप्यूटर अंडरस्टैंड कर सके, हम उसे उसकी ज़ुबान में लिखते हैं तो वो कंप्यूटर उसको रीड करता है और उसको कंपाइल करने के बाद उसको रन करवाता है, मीन्स के एग्जीक्यूट करवाता है। तो उसे हम समझे एक बेसिकली programming कह रहे होते हैं। फॉर सपोज़ कि एक कोई बंदा है कोई और दूसरा बंदा है, ठीक है, एक को इंग्लिश आती है और दूसरे को उर्दू भी आती है और इंग्लिश भी आती है, ठीक है। अब हो क्या रहा है, अब वो जो बंदा है इंग्लिश में उसे उर्दू समझ नहीं आती, ठीक है। तो अब वो जो बंदा है जिसे दोनों लैंग्वेज आती हैं, उसने क्या किया, उसने इंग्लिश में कहना शुरू किया जिसको सामने वाला जो बंदा है वो समझना शु-, समझ सके कि वो कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। जिसे उर्दू नहीं आती उसे कहना शुरू कर दिया इंग्लिश में कुछ ना कुछ, तो वो समझना शुरू कर दिया उसने इंग्लिश के अंदर कि वो क्या कहना चाह रहा है दूसरा बंदा, और उसी के मुताबिक फिर उसने उसका काम करके दे दिया जो वो कहना चाह रहा था। बिल्कुल इसी तरह यहाँ पे कंप्यूटर के अंदर भी है। अब हम जो है हमें ज़्यादा ज़ुबान आती है, ठीक है, as compare to computer language. अब हमें कंप्यूटर लैंग्वेज भी आती है, अब मुझे कंप्यूटर से बात करनी है तो मुझे एक कंप्यूटर के लिए ख़ास लैंग्वेज होती है जिसको हम यूज़ करते हैं और जिससे हम कंप्यूटर के कंप्यूटर से बात करते हैं, ठीक है। तो वो लैंग्वेज हम डिस्कस कर रहे हैं जो कि पहली लैंग्वेज है C++। इससे जो बेसिक लैंग्वेज थी वो थी हमारे पास सी लैंग्वेज, तो सी के बाद आती है C++, तो हम C++ से स्टार्ट कर रहे हैं। तो हम यहाँ से डिस्कस करते हुए जाएंगे, इसका syntax देखेंगे और कोशिश करेंगे कि कोर्स को आसान बनाऊँ आपके लिए। तो चलिए, programming के बेसिक डेफिनेशन मैंने आपको बता दी है। अब ये इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट क्या है, अब ये कहलाता है आईडीई, जहाँ पर हम अपना कोड जो होता है लिखते हैं। जिस तरह मैंने आपको कोड ब्लॉक डाउनलोड करवाया है, ठीक है, वहाँ वो जो कोड ब्लॉक डाउनलोड करवाया है वहाँ पे हम अपना प्रोग्राम लिखेंगे, ठीक है। तो वो एक तरह का है IDE। Various type of IDEs are present, ठीक है, लाइक वी एस कोड हो गया जो कि सबसे डोमिनेंट होता है। हम सब, अ, जो प्रोग्रामर होते हैं वो वी एस कोड ही यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक, ठीक है, क्योंकि उसकी काफ़ी सारी जो फीचर्स हैं बहुत अच्छे हैं उसके अंदर as compare to other IDEs, जैसे कि कोड ब्लॉक है और रैप, अ, कोड ब्लॉक हो गया आपके पास, एक टर्बो हो गया, टर्बो प्लस प्लस हो गया, नेट, अ, नोट प्लस हो गया, ठीक है, नोट पैड प्लस प्लस, ठीक है। तो ये काफ़ी सारे आईडीईज हैं, आप यहाँ पे अपना काम कर सकते हैं बासानी। तो अब मैंने यहाँ पे कोड ब्लॉक को चूज़ किया है इस बार।
ताकि हम अपना syntax को लिख लिख के देखते रहें, ताकि पेपर के टाइम पे जब आपको लिखना होता है तो आपको वहाँ पे मसले मसाइल पैदा ना हो। तो चलिए पहला कोड है आपके पास, ये देखें लिखा हुआ है your first code is this. तो इसको यहाँ से कॉपी नहीं करते, इसको वन बाय वन इसको समझाऊंगा। पहले इस कोड को लिखते हैं और फिर इसको समझते हैं, ठीक है। तो मैं आगे सबसे पहले अपने कोड ब्लॉक के अंदर अब आपको एक न्यू फाइल जनरेट करनी है। आप न्यू फाइल फाइल पे जाके भी यहाँ फाइल पे जाके न्यू पे क्लिक कर सकते हैं, कंट्रोल ओ प्रेस करके। अब अगर अगर आप चाहें तो कंट्रोल शिफ्ट एन प्रेस करेंगे तो आपके पास भी ओपन हो जाएगी, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट ओपन। सबसे पहले इसको सेव करें, तो मैं इसको सेव करूँगा डेस्कटॉप के ऊपर जाके एक फोल्डर मैंने बनाया है C++ course के नाम से, मैं इसको यहाँ पे स्टोर करवा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ इसको मैं नाम दे देता हूँ लेक्चर वन का, lecture one dot C P P. देखिए मैं यहाँ पे सी पी पी लिख रहा हूँ, इसके एक्सटेंशन में दे रहा हूँ कि C++ की फाइल है। अगर आपने यहाँ पर गलत लिख दिया तो आपका कोड रन नहीं होगा, तो मेक श्योर कर लें कि आपने यहाँ पे सी पी पी लिखा हो, डॉट सी पी पी मैंने लिखा तो आपने यहाँ पर देख लेना नेम डॉट सी पी पी। कोशिश ये करें कि नाम स्मॉलर छोटा ही रखें, ज़्यादा बड़ा नाम ना रखें, ठीक है। आपने ये लिख लिया, अब आपको लिखना है यहाँ पे कोड। तो मैं इसको स्क्रीन को बड़ी कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखता जाए। तो सबसे पहले हम कोड लिखेंगे, फिर इसके बाद में जो कुछ चीज़ें डिस्कस करने वाली हैं वो करेंगे, ताकि आप लोगों को एक कोड लिखना आ जाए और उसको समझ में आ जाए किस तरह लिखते हैं। सबसे पहले लिखेंगे हैश इंक्लूड आई ओ स्ट्रीम। तो हैश इंक्लूड आई ओ स्ट्रीम, अब ये क्या होता है ये इसका हम देख लेते हैं। पहले प्रोग्राम रन कर लेते हैं, इसके बाद उसको समझते हैं। Using name space S T D, अब ये क्या होता है इसको भी देखेंगे। कॉलन हम क्यों लगाते हैं, फिर int मेन क्या है, वन बाय वन हम ये सारी सारी चीज़ें देखेंगे, ठीक है। रिटर्न ज़ीरो का क्या मतलब होता है, चले ये जो मैंने आपको चार लाइन का जो ये कोड लिखा है मैंने, जिसके अंदर चार चीज़ें हैं, ये एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है किसी भी प्रोग्राम का, ठीक है। किसी भी प्रोग्राम का एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है जो कि लिखना लाजमी ही है। इसमें हम कुछ नहीं कह सकते कि हमने ये क्यों लिखा है, किस लिए कर, कर रहे हैं। हाँ ये है कि इसको समझ लेते हैं कि इसका मतलब क्या है, ठीक है। हैश इंक्लूड मतलब कि आपने एक इंक्लूड की है इस फाइल के अंदर, आपने इंक्लूड की है एक आई ओ स्ट्रीम के फाइल, ठीक है ना, एक आई ओ स्ट्रीम की फाइल। अब आई ओ स्ट्रीम क्या है, I stand for input and O stand for output. आप मीन्स कि आप यहाँ से इनपुट भी दे सकते हैं और आउटपुट भी दे सकते हैं। अगर आप इस फाइल को आ, नहीं लिखेंगे तो आप ना आउटपुट दे सकते हैं ना आप इसको इनपुट दे सकते हैं अपने प्रोग्राम को। तो एक तरह से प्रोग्राम बेकार हो गया आपका, ठीक है। अब सेकेंडली ये क्या लिखा है, using name space S T D. तो जो ये लाइन है ये असल में आपको बताती है कि आपको प्रिंट आउट जब आपको प्रिंट करवाना होगा तो आपको जो प्रिंट करवाने में जो मदद देती है वो ये वाली लाइन देती है, ठीक है। अगर हम इस लाइन को ना लिखें, ठीक है, इसको अगर लाइन को ना लिखें तो क्या हो जाएगा, तो जो अगर आपको कुछ लिखना होगा सी आउट, लाइक that मैं यहाँ पे लिख दूँ hey what is your name, ठीक है, मैंने ये लिखा और कॉलन डालने के बाद सिंपल ये लिखा। तो जब भी मैं ये लिखूंगा सी आउट जो है, C out stand for printing purpose के लिए इस्तेमाल होता है। जब भी मैं सी आउट बोलूँगा तो आपने समझना क्या है, वो प्रिंट है, ठीक है। तो सी आउट जब भी लिखूंगा तो इसका क्या मतलब है कि मैं प्रिंट करवा रहा हूँ, और जो ये आगे जो डाला है मैंने लेस देन के साइन ऑपरेटर जो है, तो ये मदद देते हैं कि आप इसके आगे ये रन करवाना चाह रहे हैं, ठीक है। अगर आप लेट सपोज ये ना लिखें, मैं यहाँ पे इसको कमेंट कर देता हूँ, तो देखें आपका पहले इसको रन करके देख लेते हैं। आपने सिंपल एफ नाइन दबाना है और आपके पास ये जो प्रोग्राम होगा वो रन हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा रहे व्हाट इज़ योर नेम, ठीक है। तो इस तरह अगर आप इसको कमेंट कर देंगे तो कमेंट करने का तरीका क्या है, आप डबल फॉरवर्ड स्लैश आप यहाँ पर लगा दें तो आपका क्या हो जाएगा, कमेंट हो जाएगा वो। तो ये कमेंट हो चुका है। अगर अब आप इसको रन करना चाहेंगे तो ये आपका रन नहीं होगा। देखें आपको एरर प्रिंट करके दे रहा है, एरर में क्या दे रहा है, आपको रेड लाइन दिख रही है, ठीक है। रेड बटन, रेड लाइन का मतलब है, ये रेड डॉट का मतलब ये है कि आपकी इस लाइन के अंदर कुछ ना कुछ एरर है। अब syntax के मुताबिक तो कोई एरर नहीं है, एरर आपकी इसलिए है क्योंकि आपने यहाँ पर फॉरवर्ड स्लैश लगा दी। अगर आप इसकी जगह, आई थिंक मुझे ठीक से याद नहीं है, एस टी डी इस तरह करके लगा देंगे तो आपका जो प्रोग्राम है वो रन हो जाएगा। ये मुझे ठीक से याद नहीं, हाँ तो देखें आपका प्रोग्राम जो रन हो गया है, व्हाट इज़ योर नेम, ठीक है। आई होप क्लियर हो गई होगी। अगर आप चाहते हैं कि आपको जब भी प्रिंट करवाना हो तो आप बार बार एस टी डी और ये कॉलन लगाएं बार बार, तो आप वो कर सकते हैं, वरना मैं कहता हूँ कि आप इसको हटाएं और simple using name space S T D को यहाँ लिख लें। तो आपने भी दो बातें सीखी कि नेम स्पेस एस टी डी अगर ना लगाएं और सिंपल एस टी डी कॉलन लगा दें, ठीक है, तो इससे भी चीज़ें प्रिंट हो जाएंगी, लेकिन फिर आपको इसको रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। एक बात ये थी जो कि आप नोट डाउन कर लें इसको और अच्छे से याद रखें कि इसको, इसका लगाने का मतलब क्या है, ठीक है। आई होप अब इस लाइन का मकसद तो आपको मालूम हो गया होगा अच्छे से। अब बात कर लेते हैं ये int मेन क्या है। int मेन असल में हमारा वो फंक्शन है जो भी इसके अंदर लिखा होगा, इस फंक्शन के अंदर लिखा होगा, वो हमारा कोड एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। अब वो वाला कोड जो हमारा आईडीई है वो रन करके देगा कि आपको ये वाले काम करने हैं लाजमी। तो इस तरह हम अपना ये वाला काम करते हैं, ठीक है। अब जो सिंपल कोड था HELLO WORLD का, हम यहाँ प्रिंट कर सकते हैं। देखें तो हम अगर यहाँ लिखें HELLO WORLD, तो मैं यहाँ पे सिंपल HELLO WORLD प्रिंट कर सकता हूँ और एफ नाइन आपने प्रेस किया तो आपके पास HELLO WORLD आ गया। अब एक चीज़ आपको और बता दूँ कि जो काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम फेस आती है इस आईडी के अंदर, ठीक है, बिल्कुल इस आईडी के अंदर, तो आपने जैसे कि मिनिमाइज़ कर दिया यहाँ पे, आपके पास यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक विंडो ओपन है। अब आप दोबारा इसको एफ नाइन प्रेस करेंगे तो आपके पास ओपन नहीं होगा। इसका दूसरा काम होता है इसको आ, करने के लिए, देखें आपके पास जो ये बटन है वो ग्रीन नहीं हो रहा, वो आपके पास रेड, जो वाइट के अंदर चला गया, ग्रे के अंदर चला गया, ठीक है। इसका मतलब ये है कि आपकी, आपने कुछ, कुछ ना कुछ मिस्टेक की हुई है या आपकी फाइल जो है वो ओपन है। जैसे ही आपने इसको किया, कोई भी आप देखें इसमें क्या लिखा हुआ है, press any key to continue, आप टी दबाएं, वन दबाएं, कुछ भी करें तो आपके पास ये बटन जो है देखें दोबारा से एक्टिवेट हो गया, रीएक्टिवेट हो गया। अब जैसे ही मैं इसको रन करता हूँ, मैंने इसको रन किया, एफ नाइन दबाया, और एफ नाइन ना भी दबाएं तो आप इस वाले पे हैं जिसके ऊपर बटन लिखा हुआ है, देखिए जिसके ऊपर ये बटन बना हुआ है थोड़ा सा, तो यहाँ पे आप गए, ये बिल्ड एंड रन आपने पहली मरतबा आपको करना पड़ेगा, आपने ये कर लिया। अब मैं इसको दोबारा मिनिमाइज करवा रहा हूँ तो यहाँ से ये ऑप्शन गायब हो गया। तो मेक श्योर कर लेना कि आप लोग जब भी करें तो आप इसको विंडो यहाँ से रिमूव कर लें लाजमी। तो ये था हमारा कुछ प्रोग्राम एक। अब हम बात कर लेते हैं किसी आ, आ, चलिए स्टार्ट करते हैं जो बिल्ट इन फंक्शन होते हैं उससे। हाँ, built in function, built in function कितने हैं? फाइव टाइप्स के होते हैं बिल्ट इन फंक्शन, ठीक है। आ, पांच टाइप्स के होते हैं, फाइव टाइप्स मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। टी वाई कौन कौन से होते हैं अब वो देख लेते हैं, इसको बाद में हम कर लेंगे। एक होता है इंटीजर, ठीक है, दूसरा होता है डेसिमल, डेसिमल के बाद आता है आपके पास करेक्टर, फिर आपके पास आ जाएगा string. ये क्या होते हैं इसको बारी बारी डिस्कस करते हैं। string के बाद आपके पास आ जाता है बूलियन, ठीक है। ये आपके पास पांच data type है जिसको अगर मैं और समराइज कर दूं तो जो इंटीजर और डेसिमल है ये कंपैक्ट होते हैं मीन्स के न्यूमेरिक data type के अंदर, जो कि आपको यहाँ पर शो कर देता हूँ, ठीक है। हम बल्कि इसी से पढ़ लेते हैं ताकि ज़्यादा काम ना करना पड़े और कम से कम टाइम में हम अपनी काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस कर लें। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तो आपके पास data type होते हैं। data type क्या होते हैं? Data type are the most important to understand because certain operation can only perform on certain data ठीक है, हम किसी भी डेटा को किसी सर्टेन ऑपरेटर के थ्रू ऑपरेशन के थ्रू काम कर सकते हैं। तो अब data type कितने टाइप के होते हैं? चार टाइप। लेकिन मैंने आपको पा-, पाँच का कहा था, मैंने न्यूमेरिक को इन जनरल आपको बता के इंटीजर और float बताया है, ठीक है। तो न्यूमेरिक हो गया, string हो गया, कैरेक्टर हो गया, बूलियन हो गया। न्यूमेरिक के अंदर मैंने आपको बताया था एक डेसिमल होता है और एक इंटीजर होता है। तो डेसिमल का मतलब यहाँ पर इसके अंदर जो C++ program के अंदर float कहलाता है, ठीक है। float मीन एक डेसिमल नंबर। इंटीजर क्या है? आपके पास जो नॉन जीरो डिजिट होते हैं, जहाँ पर पॉइंट का कहीं जिक्र नहीं आता, वो इंटीजर है। जहाँ पे आपके पास पॉइंट का जिक्र आ जाए, देखिए 53.7, तो ये आपके पास डेसिमल नंबर है और हम यहाँ पर इसको float में लिखते हैं, ठीक है। और जो आपको ये ब्रैकेट में लिखी हुई int, इसका मतलब ये है कि जब भी हम इसको C++ language में लिखेंगे तो हम यहाँ पे इसकी शॉर्ट फॉर्म इसको यूज़ करेंगे I N T, ठीक है। यहाँ पे जब ब्रैकेट में लिखा हुआ है string, तो हम इसको string as a C++ language में यूज़ करेंगे। string क्या होती है? अ, एक सेंटेंस कह सकते हैं आप इसको। string एक ऐसी सेंटेंस है जो कि हम प्रिंट करवा सकते हैं इजीली, ठीक है, किसी भी C++ language के अंदर, सॉरी C++ language में। कैरेक्टर क्या होते हैं? जो आपके पास अल्फ़ाबेट्स होते हैं, single letter A B C D E F और सॉन, तो ये आपके पास सिंगल जो लेटर आया आपके पास, ये आपके पास कहलाता है कैरेक्टर, ठीक है। इसको लिखने का तरीका क्या होता है, देख सकते हैं आप, सी एच ए आर लिखा, कैर लिखा आपने और ए। इसको लिखने का तरीका क्या है, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपने ए डाल दिया, ठीक है, तो ये कैरेक्टर के फॉर्म है। string में क्या है, आपने string लिखी और उसके आगे आपने डबल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर HELLO WORLD लिख दिया, तो ये string में लिखते हैं। बूलियन का क्या मतलब है, it's only means that true और फॉल्स, ठीक है, कि ट्रू है या फॉल्स है, हमने बूलियन के अंदर ये बताना होता है। लेट सपोज मैं कहता हूँ कि फाइव प्लस फाइव टेन होते हैं, अब कोई कह दे नहीं, तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ वन, तो वन मीन्स के ट्रू है बात, या मैं कह दूँ ट्रू, या कोई दूसरा बंदा कह दे फॉल्स, तो ये समझे एक, आ, ट्रू और फॉल्स की स्टेटमेंट होती है जो कि हमें बता रही होती है, वो कहलाती है बूलियन, ठीक है। तो अभी यहीं तक रखते हैं और कुछ इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं, और ताकि फिर आप लोगों को क्लियर हो जाए चीज़ें। जैसे कि अब आप यहाँ पर पहचाने कि आपने यहाँ पर कौन से लिखा है, C out hello world, double inverted commas के अंदर क्या आता है, हमेशा string आती है, ठीक है। जब भी डबल इन्वर्टेड कॉमास होगा तो वहाँ पर string आती है, तो ये string है आपके पास असल में, तो आपने यहाँ पे असल में string को क्या करवाया है, प्रिंट आउट करवाया है। तो आपने एक data type को इस्तेमाल करके आपने HELLO WORLD को प्रिंट करवाया है, और जो जो ये कोड ट्राई कर लेगा वो प्रोग्रामर बन गया, ठीक है, क्योंकि आपने अपना जो एक जर्नी है वो स्टार्ट कर दी है, जिसकी बदौलत आप आहिस्ता आहिस्ता तमाम जो लैंग्वेज है और जो इसके समा-, तमाम syntax हैं आप उसको समझ सकते हैं। चलिए कुछ और चीज़ें हैं जो कि डिस्कस करते हैं, देन फिर वीडियो को एंड करते हैं।
जो कि बेसिक चीज़ थी। अब इसको हम देखें इस्तेमाल करेंगे कुछ इस तरीके से। हम सारे data type को यूज़ करते हैं। एक int बनाया मैंने। अब int का मतलब क्या होता है, सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख दूँ a is equal to five, ठीक है, मैंने a is equal to five लिख दिया। अब मैं इसको अगर प्रिंट करवाना चाहूँगा तो प्रिंट नहीं होगा, वो मुझसे कहेगा कि आपने जो ये लिखा है a is equal to five, ये असल में है क्या, ये असल में इंटीजर है, करेक्टर है, string है, बूलियन है या फिर float है। तो पहले मुझे इसको बताना पड़ेगा कि ये क्या कौन सा data type है। तो मैंने इसको कहा कि ये इंटीजर है क्योंकि इसके आगे कोई पॉइंट नहीं है, ठीक है। तो मैंने इसको कहा ये इंटीजर है। फिर मैं कह देता हूँ कि एक float बना लेते हैं। float मैंने बनाया बी के नेम से और उसके अंदर मैंने डाल दिया 3.142। अच्छा, मेक श्योर कि आप सेमी कॉलन लगाना ना भूलें। अगर सेमी कॉलन आप हटा देंगे तो आपका प्रोग्राम रन नहीं होगा। और ये एक syntax का एक हिस्सा है, तो इसको मैं एक्सप्लेन तो नहीं कर सकता कि आप ये ना भी लगाएं तो रन होगा, लेकिन नहीं लगाएंगे तो रन नहीं होगा, आपको लगाना लाजमी है, ठीक है। जब भी आप अपनी लाइन एंड करते हैं प्रोग्राम किसी भी फंक्शन की, तो वहाँ पे आपको एंड में आपको क्या लगाना पड़ता है, सेमी कॉलन लगाना पड़ता है। तो float बी है। अब मैं यहाँ पर डाल देता हूँ कुछ नंबर, 3.543 मैंने नंबर डाला, आगे सेमी कॉलन लगा दिया। फिर मैं डालूंगा कैर, कैर के अंदर मैंने सी के अंदर एक data type लिखूंगा, इस तरीके से मैंने लिखा और यहाँ पर मैंने लिख दिया बी, ठीक है। फिर सेमी कॉलन, string हम बना चुके हैं, हम string दोबारा बना लेते हैं। string मैं जैसे ही लिखूंगा, string मैंने जैसे ही लिखा और मैं यहाँ पे इसको डबल इन्वर्टेड कॉमास में लिखते हैं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि मैं क्या लिखना चाह रहा हूँ। D is equal to hey my name is Abdul Rafay, ठीक है, मैंने अपना नाम लिख दिया my name is Abdul Rafay and इसको मैंने इस तरह लिखा। अब मैं एक लिख लेता हूँ bool, बूलियन लिखा मैंने और बूलियन के अंदर जाके मैंने क्या दे दें, हम ई का नाम दे देते हैं और इज इक्वल टू, ठीक है, ट्रू, मैं इसको यहाँ पर ट्रू दे देता हूँ। तो आप देखेंगे कि हमें क्या प्रिंट करके वो देगा। तो वन बाय वन इसको करते हैं। आपने ये सारी चीज़ें लिख ली, अब आपको, अब आप चाह रहे हैं कि मैं इसको प्रिंट करवाऊँ, ठीक है। अब मैं जैसे ही नेक्स्ट लाइन पे जाऊँगा, मैं लिखूंगा सबसे पहले सी आउट, आपको ये करना पड़ेगा और इसके बाद आपने इंटीजर को प्रिंट करवाना, आपने ए लिख दिया सिंपल, ख़त्म। फिर आप आएंगे सी आउट लिखेंगे, फिर आपने बी लिखा, बी आपके पास float था तो आपके पास बारी बारी प्रिंट होके आता जाएगा। सी आउट सिंपल बेसिक बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को मसला ना हो, फिर आने आगे वाली वीडियोस के अंदर हम सारी चीज़ों को अच्छे से कवर करेंगे। सी आउट लिखा मैंने, यहाँ पे डी लिखा, सेमी कॉलन और सी आउट और ई लिखा सेमी कॉलन। अब आपको क्या लगता है कि जो मैंने नेक्स्ट लाइन में लिखा है ये, क्या ये नेक्स्ट लाइन में प्रिंट होके आएगा? आएगा तो सारी चीज़ें ये आएंगी, लेकिन ये एक ही लाइन के अंदर आ जाएंगी, मतलब कि एक तरह से बिल्कुल ही आ, कह सकते हैं ना, ये मैश बन जाएगा। तो आपको अगर मैं इसको दिखाऊं कि किस तरह आएगा, वो एक ही लाइन के अंदर सारी चीज़ें आ जाएंगी। अब आप यहाँ पर देखें क्या आ रहा है, HELLO WORLD 53 पॉइंट और फिर B my name is Abdul Rafay. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि आप मैंने लिखा क्या है। तो इसको नेक्स्ट लाइन पे ले जाने के लिए क्या करना होता है, अब उसको समझते हैं। तो एक कमांड है हमारे पास, उसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एंड एल, इसको बल्कि यहाँ लिख लेते हैं, जिसको मैं लिखूंगा E N D L, end L means के एंड ऑफ लाइन, ठीक है। It's help us use to change the line, use to change the line. तो हम लाइन को चेंज करने के लिए एंडल इस्तेमाल करते हैं। और इसका एक और ऑल्टरनेटिव है और बैक स्लैश एन, ठीक है। बैक स्लैश एन कब यूज़ करते हैं और एंडल कब यूज़ करते हैं ये बताता हूँ आपको, मकसद एक ही है। अब जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया यहाँ पर, अब मुझे यहाँ पे लाइन चेंज करनी है तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, इन्वर्टेड कॉमा खत्म हो गया, आपकी string खत्म हुई। आपको जब भी कुछ चीज़ ऐड करनी होगी तो आपको ये काम करना होगा, आपको लेस देन का साइन लगाना होगा और आप लिख देंगे एंड डेल, ठीक है। तो आपके पास लाइन चेंज हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको दिखाऊंगा तो यहाँ पे आपको एक लाइन नीचे आ जाएगी। तो HELLO WORLD आपको एक लाइन का गैप मिला, फिर आप दोबारा वो string इस्तेमाल होना शुरू हो गई। अब मैं चाह रहा हूँ कि अभी चेंज हो जाए तो मैं दोबारा लिखूंगा एंड एल, ठीक है। इसको भी लिखने का तरीका है ई एन डी एल लिखा और फिर ये लाइन चेंज हो जाएगी। बिल्कुल इसी तरीके से मैं काम कर सकता हूँ। तो मैं लिखूंगा E N D L and end of line, end of line. अब जैसे ही मैं करूँगा तो मुझे वन बाय वन हर लाइन के नीचे मुझे ये मिल जाएगा, ठीक है। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि सबसे पहला जो था मैंने string थी HELLO WORLD, फिर मैंने प्रिंट करवाया कैसे, ए को इंटीजर साइड में इसको कर लेते हैं। तो देखें ए को मैंने प्रिंट करवाया, ए की वैल्यू थी फाइव, फिर मैंने बी को प्रिंट करवाया, बी की वैल्यू थी थ्री पॉइंट वन फोर टू, तो वो मुझे वो मिल गया, ठीक है। फिर मैंने कैरेक्टर को प्रिंट करवाया जो था बी, फिर मैंने string को प्रिंट करवाया my name is Abdul Rafay, वो आ गया। और लास्ट टाइम मैंने फिर प्रिंट करवाया bool true, true means one. अब जैसे ही अगर मैं यहाँ पे फॉल्स लिखूंगा तो देखें मुझे आप यहाँ पर मुझे क्या मिल जाएगा, ज़ीरो मिल जाएगा। जैसे ही मैंने फॉल्स लिखा, एफ नाइन प्रेस किया मैंने, एंड आप देख सकते हैं मुझे यहाँ पे ज़ीरो मिल गया, ठीक है। I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब लास्ट चीज़, फिर देन वीडियो को ख़त्म करते हैं। आपने एंडल यूज़ करना आ गया, ठीक है। आप एंडल आप इस्तेमाल कर लेंगे चेंज ऑफ लाइन के लिए। अब आप जैसे ही इसको करेंगे, जैसे आपने यहाँ लगाया था, मैं चाह रहा हूँ कि मैं यहाँ पे अंडरलाइन लगाऊँ। मैं एक और काम कर सकता हूँ, जब भी हम, जैसे कि मैंने आपको ये बताया था कि बैक स्लैश एन कहाँ इस्तेमाल होता है, वो इस्तेमाल वहाँ होता है जब आप string इस्तेमाल कर रहे होते हैं ना, तो आप अपने कोड को और छोटा करने के लिए यहाँ पे बैक स्लैश एन लिख देते हैं, ठीक है। ब्लैक बैक स्लैश एन का मतलब भी ये है कि आप अपनी लाइन को न्यू लाइन आप ऐड कर रहे हैं, ठीक है ना। बैक स्लैश एन का क्या मतलब है, ऐड अ न्यू लाइन। आपने जैसे ही लिखा एफ नाइन प्रेस किया, आ, मैंने यहाँ पे विंडो बंद नहीं की, देखें जैसे कि मैंने आपको बताया था, विंडो क्लोज की, एफ नाइन प्रेस किया मैंने और विंडो अभी ओपन हो जाएगी। अच्छा, मुझे कंट्रोल एस, और जैसे ही मैं इसको बिल्ड एंड रन करूँगा तो मुझे यहाँ पे मिल गया। देखें आपने यहाँ पे लाइन चेंज होती हुई देख ली कि उससे भी लाइन चेंज हो रही है। आई होप क्लियर हो गई ये बातें आप लोगों को। अब आप लोगों के लिए एक छोटा सा टास्क ये है। अच्छा, एक और चीज़ ये देखें, अगर मैं इसको यहाँ पे लिखूंगा तो क्या वो चेंज होगा या मुझे एरर देगा? मैंने ऐसे ही लिखा तो मुझे पता है कि मुझे ये एरर थ्रू करके देगा, तो देख लेते हैं। तो आपने देखा कि रेड लाइन, रेड लाइन जो ये रेड डॉट जो भी होता है, ये आपको ये बताता है कि उस लाइन के अंदर एरर है, ये इससे ऊपर वाली लाइन के अंदर एरर है। तो मुझे पता है कि ये यहाँ पे इस्तेमाल नहीं होता। अगर आपको ये इस्तेमाल करना है तो आपको सिंपल इस तरह करना होगा, आपको उसको string के अंदर डालना होगा। string क्या होती है, जो कि आपको बता दें, जो डबल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर होता है वो क्या होता है, string होती है। मैंने जैसे ही इसको डाला तो ये एरर अब ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा। मैंने किया और आपने यहाँ पर दोबारा से लाइन को देख लिया कि चेंज हो गई, ठीक है। आई होप अब अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपको और इसका जो डिफरेंस था वो भी पता चल गया होगा। अब छोटा सा टास्क ये है आप लोगों के लिए, आपने करना क्या है, आपने बस सिंपल से ये टास्क पूरा करना है ताकि आप अच्छे से चीज़ों को समझ सकें। आपको ये करना है कि एक अनग्रेडेड टास्क है जिसके अंदर आपने प्रिंट करवाना है hello your name welcome to C plus plus programming. आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और ये करने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपने इसका क्या किया, आप उसका कोड लिख के दिखाएं ताकि अच्छा लगे और फिर आप लोगों को मैं आ, कह सकते हैं कि कमेंट में अच्छा रिप्लाई रिस्पॉन्स दूंगा और आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपका नाम बता दूंगा। तो मेक श्योर कि आप ये काम अच्छे से करें ताकि हम वन बाय वन अपना जो स्टेप है वो पूरा कर लें और हर तरह की परेशानियों को दूर करते हुए चले जाएं, ठीक है। तो आई होप समझ आ गई होगी वीडियो। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं ताकि हम वन बाय वन हर एक चीज़ को ईजीली डिस्कस कर, कर सकें, ठीक है। Thank you.